नमस्ते वेबमास्टर्स, हमारी इस वीडियो श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के सवाल की ओर। आशुतोष हमसे पूछते हैं, क्या मुझे backlinks बनाने में समय और पैसे खर्च करने चाहिए? क्या मेरी वेबसाइट के लिए लिंक महत्वपूर्ण भी हैं? तो आशुतोष, बहुत बहुत धन्यवाद आपके सवाल के लिए। ये काफ़ी प्रचलित सवाल है और कई वेबमास्टर्स हमसे अक्सर इस बारे में पूछते हैं। तो इस प्रश्न के दो भाग हैं और मैं दूसरे भाग का जवाब पहले देता हूँ। तो आपकी वेबसाइट के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात है कंटेंट। अगर आप अच्छा बहुमूल्य कंटेंट बनाते हैं तो आपकी वेबसाइट पर लिंक अपने आप ही आएंगी। जहाँ तक गूगल की बात है तो हमारी एल्गोरिथम आपकी वेबसाइट पर पेजेस को ढूंढने और उन्हें क्रॉल करने के लिए लिंक्स का उपयोग करती है। पेज रैंक, जिसे आप एक रैंकिंग सिग्नल के रूप में जानते हैं, किसी अन्य पेज से आने वाले लिंक्स के आधार पर एक पेज के महत्व का माप है। तो पेज रैंक को निर्धारित करने के लिए अन्य पेजेस से आपके वेब पेजेस पर आने वाली लिंक को देखा जाता है। जहां तक आपके प्रश्न के पहले भाग की बात है तो ये समझना ज़रूरी है कि सभी लिंक एक समान नहीं होती हैं। सबसे अच्छी लिंक वो हैं जो आपकी सामग्री की गुणवत्ता के आधार पर दी जाती हैं, जिन्हें हम अक्सर ऑर्गेनिक लिंक कहते हैं। दूसरी तरफ सर्च इंजन रैंकिंग में हेरफेर करने की कोशिश करने वाली लिंक के निर्माण के किसी भी प्रयास को इनऑर्गेनिक लिंक कहा जाता है। ये लिंक स्कीम्स या पेड लिंक्स के रूप में हो सकता है। गूगल इन इनऑर्गेनिक लिंक्स को बहुत गंभीरता से लेता है और ऐसी साइट जो ऐसी किसी लिंक में शामिल हो उसके खिलाफ कार्रवाई भी की जा सकती है। इसलिए अगर आप एक वेबमास्टर हैं जो backlinks बनाने में समय और पैसा निवेश कर रहे हैं तो ऐसा संभव है कि आप उन तरीकों का उपयोग कर रहे हैं जिनकी हम सिफारिश नहीं करते हैं। ऐसी स्थिति में आप इस बात पर जोर दीजिए कि आप इन तरीकों का इस्तेमाल न करें और इसके बजाय अच्छी गुणवत्ता की सामग्री बनाने पर ध्यान दें। हम नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक शेयर कर रहे हैं जहां पर आपको बैकलिंक संबंधित और अधिक जानकारी मिलेगी। आशा है कि हमारे इस वीडियो से जिन वेबमास्टर्स को बैकलिंक संबंधित कोई भी दुविधा थी वह अब दूर हो गई है। ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा ही एक और वीडियो हम जल्द ही आपके लिए लेकर आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।